दोस्तों आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ कि मेथी और कलौंजी, मेथी और कलौंजी दाने का आप घर पे तेल कैसे बनाएं, जो आपको किस विधि से बनाएं, जो आपके बालों को हर एक समस्या से, अगर बाल पतले हैं तो मोटे करने में, बाल झड़ रहे हैं तो बाल झड़ने से रोकने के लिए, और बाल आपके नहीं बड़े हो रहे हैं तो बड़े करने के लिए, घने करने के लिए, जो बहुत ही लाभदायक है और बहुत ही ये अच्छा फ़ायदा दिखाता है आपको दोस्तों एक से दो हफ्ते में ही आपको ये उपयोग करने में। तो दोस्तों ये एक अलग तरीके की विधि है जिसको बनाने से आपको फ़ायदा मिलते हैं। तो मैं आपको आग्रह करूँगा कि ये विधि को पूरा जानने के लिए आप ये पूरी वीडियो को देखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों मेथी और जैसे देख रहे हैं और कलौंजी, ये मेथी है और ये कलौंजी है। दोस्तों मेथी में बहुत सारे ऐसे गुण होते हैं जो हमारे बालों के स्काल्प होते हैं, बालों की त्वचा को अच्छा बनाता है और हमारे बालों को जो औषधि नहीं मिल पाती है उसको देने में उपयोगी होता है। दोस्तों मेथी जो है, मेथी में एक ऐसी एक विटामिन होती है जिसे आयरन, कैल्शियम और फॉलिक एसिड जैसी जो विटामिन्स है जो हमारे बालों की जो त्वचा है उसको ठीक करती है और हमारे बालों को लंबा और घना और पतले से मोटे बनाने में सहायक होती है। वैसे ही जो दोस्तों कलौंजी भी हमारी बहुत ही अच्छी एक औषधि है, एक हमारी वो है, जिससे कि हमें कलौंजी में आ, ऐसी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है जैसे कि आपको एंटी फंगल प्रॉपर्टी हो गई, जैसे कि आपके बालों में अगर रूसी पड़ गई हो, बालों में आपके त्वचा में कोई ख़राबी हो, अगर फंगल्स हो, बाल की जो स्काल्प है उसमें बहुत गर्मी है, उसको ठंडक करने में ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो दोस्तों इस दोनों को दोनों के आप हम अगर तेल बनाते हैं तो ये बालों की हर एक हर एक जो भी समस्या है आपकी उसको ठीक करने में बहुत ही कारगर, बहुत ही लाभदायक ये ये हमारे दोनों दाने हैं। तो दोस्तों इसके तेल को कैसे बनाने हैं, आइए चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों आप क्या कर लें कि नारियल का तेल ले लें एक आपकी कटोरी में या किसी चीज़ में। दोस्तों मैं इसमें थोड़ा सा नारियल का तेल लिया हूँ। दोस्तों क्या करें कि तेल दो हफ्ते के लिए ही बनाएं। अब मैं ये पैराशूट नारियल है, आप किसी और भी नारियल का तेल ले सकते हैं दोस्तों। और इस नारियल का तेल एक चम्मच मैं लिया हूँ और इसमें एक चम्मच दोस्तों इसे देख रहे हैं ये कैस्ट्रल और अरंड का तेल, अरंड का तेल भी दोस्तों इसमें एक चम्मच मिला लीजिए। दोनों मिलाने के बाद दोस्तों इसको क्या करना है कि आपको ये जो मेथी दाने और कलौंजी दाने हैं उसको आपको ऐसे पीस लेना है दोस्तों। इसको पीसने के बाद आपको जो है कि इसके अच्छे से पीसने के बाद दोस्तों क्या करना है कि इसको दोनों तेल में आपको ऐसे ऐसे मिला देना है। मिला देने के बाद दोस्तों मैंने इसमें क्या करना है दोस्तों, दो चम्मच तेल में एक चम्मच आप मेथी दाने और आधे चम्मच कलौंजी के दाने को दोस्तों इसको आपको अच्छे से पीस लेना है या कूट लेना है। कूट के इसको मिला लेना है। और मिलाने के बाद इसको क्या करना है दोस्तों कि किसी भी ऐसे ऐसे आपको कंटेनर या कोई भी आपकी छोटी बोतल उसमें भर के आपको एक दिन के लिए इसे सुबह बना के और शाम तक धूप में सूर्य की रोशनी में इसको रख देना है। दोस्तों अच्छे से ये इसके जो भी औषधि हो इस तेल में मिल जाएंगे। और उसके बाद दोस्तों आपको हफ्ते में दो बार आपको सोने से पहले आपको बाल के स्काल्प में, आपके बालों की त्वचा में अच्छे से इसको मसाज करना है और मसाज करके इसको रहने देना और सुबह उठ के आपको आप ठंडे पानी से इसको धो लेना है। दोस्तों इसके बहुत ही चमत्कारी और बहुत ही अच्छे फ़ायदे मिलेंगे जो आपको एक से दो हफ्ते में ही देखने को मिलेंगे। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप अपने मित्रों और जिनको आपके सहयोगियों तक आप इसको शेयर करें और हमारे चैनल।